जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, JOB YOU WANT के इस नए वीडियो में मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों उम्मीद करता हूं जहां भी होंगे अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पंचायत कार्यपालक सहायक की भर्ती के रिगार्डिंग। यहाँ पर जो है आपका एक अपडेट निकल के आया दोस्तों, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर आपको जानकारी जो है वो देने वाले हैं। ये लगभग बिहार के अंदर जितने भी पंचायत है दोस्तों, उसमें आपका कार्यपालक सहायक की भर्ती जो है वो निकल के आने वाली है। ये इसके लिए आपका पोस्ट अपडेट यहाँ पर निकल के आ चुका है। ये जो है आपका चुनाव के बाद आठ हज़ार सड़सठ पोस्ट के लिए जो है वो कार्यपालक सहायक की नियुक्ति जो है करवाया जाएगा दोस्तों। ये यहाँ पर बेल्ट्रॉन के माध्यम से इसकी जो बहाली होने वाली है, तो क्या कुछ क्वालिफिकेशन रहने वाला है और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, कौन से कौन आवेदन कर सकेंगे, क्या क्या है इसके अंदर, जो क्या कुछ अपडेट निकल के आया है, हम इसमें बात करने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा तो सारा सवाल और डाउट आपका जो है वो क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करेंगे। हम चलते हैं वीडियो में आगे। पेपर कटिंग के माध्यम से दोस्तों ये पोस्ट अपडेट निकल के आया है और इसी से हम आपको जानकारी जो है वो देने वाले हैं। नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं हुआ, जैसे ही जारी किया जाएगा दोस्तों तो आपको इस चैनल पर अपडेट कर दिया जाएगा। उसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। यहाँ पर आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, चुनाव के बाद जो है आठ हज़ार सड़सठ कार्यपालक सहायक की होगी नियुक्ति। हिंदुस्तान जॉब्स जो है पटना, ये इसके में आपका पोस्ट अपडेट निकल के आया। पंचायत चुनाव के बाद आठ हज़ार सड़सठ कार्यपालक सहायक की नियुक्ति की संविदा पर आधारित जो है इसके लिए पंचायती राज विभाग प्रस्ताव तैयार कर रहा है। चुनाव संपन्न होने के वित्त बाद और फिर कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी और इसके बाद जो है आपका नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दिया जाएगा। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार बेल्ट्रॉन के माध्यम से आपका कार्यपालक का चयन जो है किया जाएगा। लगभग आठ हज़ार सड़सठ ग्राम पंचायत में दो दो कार्यपालक सहायक की पद स्थापित को लेकर इस नियुक्ति में बात किया गया है और निर्णय लिया गया है। अभी तक एक एक कार्यपालक सहायक जो है यहाँ पर ग्राम पंचायत में कार्यरत हैं और वो काम कर रहे हैं दोस्तों। आरटीपीएस जो है वो सभी ग्राम पंचायत के अंदर जो है आरटीपीएस काउंटर जो है नया खोला गया दोस्तों, जिससे रिलेटेड मैंने आपको जानकारी दिया था यहाँ पर, और उसी से रिलेटेड यहाँ पर दो दो कार्यपालक नियुक्ति, एक ग्राम पंचायत के अंदर दो दो कार्यपालक नियुक्ति की बहाली जो है वो किया जाना था। लेकिन यहाँ पर जो है एक एक ही ग्राम पंचायत होने की वजह से इस संबंध में पदाधिकारी बताते हैं कि ग्राम पंचायत में कार्यरत सहायकों से जिला के प्रशासन द्वारा पंचायती राज के अलावा भी अन्य कार्य करवाए जाते हैं। जो जो एक पंचायती राज्य का जो कार्यभार है दोस्तों वो एक ही डेटा एंट्री ऑपरेटर यहाँ पर करते हैं कार्यपालक सहायक, जिससे वो पूरा नहीं हो पाता है, सुचारू ढंग से वो काम जो है वो नहीं चल पाता है, जिसके कारण आरटीपीएस काउंटर पर यहाँ पर एक और अधिक सहायक की, कार्यपालक सहायक की ज़रूरत है, तैनात होनी है ताकि आरटीपीएस काउंटर का जो काम है वो प्रभावित ना हो और सही रूप से काम कर सके। वर्तमान में करीब सात हज़ार सात सौ कार्यपालक सहायक कार्यरत हैं, वो काम कर रहे हैं, जबकि और आठ हज़ार सड़सठ की ज़रूरत यहाँ पर है। इसको देखते हुए कार्यपालक दो सहायक दो दो ग्राम पंचायत के अंदर जो है वो सहायक की जिम्मेदारी दी गई है।
जो सभी जिलों को निर्देशित के लिए प्रतिदिन काम कम से कम ढाई घंटे अनिवार्य रूप से पंचायत और आरटीपीएस काउंटर जो है वो खुले रहेंगे, वहाँ पर आपको कम काम करते हुए मिल जाएंगे। जो भी जानकारी होगा दोस्तों ग्राम पंचायत से रिलेटेड और जितने भी ब्लॉक वगैरह से रिलेटेड आप काम करते थे वो आप, आप अब अपने पंचायत में ही कर पाएंगे। इससे रिगार्डिंग मैंने जानकारी जो है दिया है। इसके पहले कल दो, दोस्तों वहाँ पर 900 हाई स्कूल के अंदर जो है वो वैकेंसी आपका लाइब्रेरियन की आया है, वो वीडियो भी अभी आपने नहीं देखा तो ज़रूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या आई बटन पर क्लिक करके आप आसानी से देख सकते हैं दोस्तों। I hope ये जो मैंने जानकारी दिया वो आपको समझ में आ गया। जैसे इसका पोस्ट अपडेट आता है दोस्तों तो मैं आपको इस चैनल पर प्रोवाइड करवाऊंगा, उसके लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, क्योंकि एक लाइक आपका मोटिवेट करता है। मैं आपके लिए इसी तरह का इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड लेके आते रहता हूं दोस्तों। मिलते हैं किसी अगले अपडेट के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।